Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे Winter Special Paye Recipe. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुत ही इजी वे से बनाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो पाए लिए हैं और इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया था। उसके बाद मैंने इसे प्रेशर कुकर में डाल दिया। अब मैं इसमें पानी डालूँ क्योंकि हमें पाए को अच्छे से गलाना है। तो आप देख सकते हैं हमें इतना पानी डालना ताकि पाए अच्छे से गल जाए और पाए का पानी ख़त्म ना हो, इतना पानी हो। उसके बाद मैंने एक टीस्पून तक के इसमें नमक डाला और इसे बंद करके हाई फ्लेम पे गलने तक चढ़ा देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन लिया है, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे ये आधा कप तक के अदरक लहसुन का पेस्ट है। उसके बाद मैंने यहाँ पे मिक्सी जार लिया है, उसमें मैंने पाँच गांठ तक के प्याज ली है। इसे मैंने थोड़ा थोड़ा छोटे टुकड़े में कट कर लिया था। उसके बाद हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और हल्दी पाउडर डालेंगे और उसके बाद हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे कवर करके इसका पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं आप, पेस्ट अच्छे से रेडी हो गया है। उसके बाद हम इसमें खड़े मसाले लेंगे। तो मैंने यहाँ पे लौंग ली है, थोड़ा सा तेज़ पत्ता लिया है, दालचीनी का टुकड़े लिए हैं, बड़ी इलायची ली है, छोटी इलायची ली है। उसके बाद पाए का मसाला तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे एक पतीला लिया है, हाई फ्लेम पे रखा, उसमें सरसों का तेल लिया, इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें एक बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें खड़े मसाले डाल देंगे और इसे अच्छे से तेल में फ्राई कर लेंगे जब तक कि प्याज थोड़ी सी हल्की गोल्डन नहीं हो जाती। थोड़ी देर के बाद यहाँ पे प्याज गोल्डन हो चुकी है। अब हम इसमें प्याज का पेस्ट बना के रखा था जो वो डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसे तब तक के भूनेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। हम इसे कवर करके लो फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे पाए अच्छे से गल चुके हैं और इसका पानी हम बिल्कुल भी सेपरेट नहीं करेंगे। इस पानी को हम ग्रेवी के लिए यूज़ करेंगे और अगर ग्रेवी में कम पानी लगेगा तो हम एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। बीच में एक आध बार आप मसाले को ज़रूर चलाएं ताकि मसाला पतीले में तले से लगे ना, क्योंकि मसाला जितना अच्छे से भुनाई होगी इस मसाले की उतना ही अच्छा जायका आएगा। काफ़ी अच्छे से पकने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया और काफ़ी अच्छे से ऑयल सेपरेट हो गया है। बस इसी स्टेज पे हम इसमें पाए ऐड कर देंगे पानी के साथ। तो देखिए मैं यहाँ पे इसे ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे सारे पाए ऐड कर दिए हैं। पाए डालने के बाद आप काफ़ी हल्के हाथों से इसको चलाएं, नहीं तो जो पाए में से जो गोश्त है वो अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपको ग्रेवी थिक लग रही है तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो मुझे काफ़ी थिक लग रही थी तो मैंने इसमें थोड़ा पानी ऐड किया है और थोड़ा नमक भी ऐड किया है स्वाद अनुसार। तो इसे हम अच्छे से एक उबाल आने तक के पका लेंगे।
तो क्योंकि वैसे तो सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं, बस एक अच्छे से उबाल आ जाए तो तब तक हमें इसे पकाना है। तो देखिए यहाँ पे काफ़ी अच्छे से उबाल आ चुकी है। अब हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे कटा हुआ। तो मैंने यहाँ पे आधा कप तक के हरा धनिया डाला है। उसके बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा Garam masala डालेंगे और इसे कवर कर देंगे। इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी। तो लीजिए हमारे यहाँ पे पाए की रेसिपी तैयार है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे comment box में ज़रूर बताएं। ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, share करें अपने दोस्तों और फैमिली के साथ। मेरे channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें। मुझे Instagram हैंडल पे फॉलो करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।